तो हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल DSL mech में। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे जिन लोगों के भी डाउट्स आ रहे थे सर स्किल टेस्ट हमारा है plant operator laboratory के लिए, और, और भी आने वाले जो भी आईटीआई के ट्रेड्स हैं उनके भी स्किल टेस्ट होंगे, तो वो भी थोड़ा सा देख लीजिए वीडियो, है ना, तो आपको भी आगे काम आएगा। तो उन लोगों को डाउट जा रहा है सर इसमें क्या-क्या Documents लेके जाना है और कैसे क्या हमारा स्किल टेस्ट होगा, तो वो सब जानकारी मैं दूंगा और क्या-क्या इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं और क्या फॉलो करना है और कौन सा कंपलसरी Documents है, है ना, तो वो सभी चीज़ें हम देख लेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर करिएगा, बाकी तो आप जानते हो यदि आपको updates चाहिए तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो देख लीजिए, हम देख लेते हैं ना। सबसे पहले बात करते हैं कि जैसे आपका स्किल टेस्ट का जो एडमिट कार्ड आ गया है, उनमें बहुत से लोगों को डाउट था, है ना, तो वो क्लियर कर देते हैं हम। अ, कुछ लोगों को डाउट ये भी था कि सर हमारे पास जो इसमें एक, अ, बताया गया है कि जो स्लिप है, मतलब जो सी बी टी वन हुई थी उसके एडमिट कार्ड आया था, तो उसमें जो स्लिप थी वो इसमें लिखा गया है कि वो स्लिप को कंपलसरी लेके आना है। तो मैं बता दूँ ना, वो स्लिप नहीं भी है तो आप एडमिट कार्ड को डाउनलोड करके फिर से भी वो कर सकते हो, लेकिन वो स्लिप इतना कंपलसरी तो बोला है, जिन लोगों के पास घूम गई है या नहीं है तो वो लोग भी जाइए, है ना, घर पे नहीं रहना चाहिए आपको, स्किल टेस्ट देने जाना चाहिए, वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता है वो स्लिप, क्योंकि आपका जब भी सी बी टी हुआ था, जब सी बी टी हुआ था तब बायोमेट्रिक अपडेट अ, मतलब आपका फिंगर लिया गया था, तो वहाँ पर भी आपका बायोमेट्रिक अपडेट होगा स्किल टेस्ट के दौरान, तो उतना टेंशन मत लीजिए, उसको चेक भी नहीं करते वो कुछ लोग तो, पर जिन लोगों के पास है तो वो लेके ज़रूर जाइएगा, जिन लोगों के पास नहीं है तो भी वो स्किल टेस्ट देने जा सकते हो, उस, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको, ठीक है। अभी देख लेते हैं, मैं आपको बता देता हूँ, है ना। जैसे ये तो उनका रोल नंबर हो गया, फिर नाम वगैरह हो गया, है ना। अब इसमें दिया है, देखिए यहाँ लिखा है please paste your recent passport size photo. तो देख लीजिए फ़ोटो का जो साइज़ वगैरह दिया है वो फ़ोटो ले जाइएगा, है ना। कम से कम मैंने बताया भी गया था पिछले वीडियो में कि आपको दो, एक से दो फ़ोटो भी ले जाना है। और यहाँ पर देखिए आपको जो भी आपका ट्रेड रहेगा, जैसे plant operator या आईटीआई वाला रहेगा जो भी है, तो वो आप देख लीजिएगा, है ना। यहाँ आपकी कैटेगरी रहने वाली है। और ये कैंडिडेट्स का सिग्नेचर वो भी कब करना है, जब आपका इन्विजिलेटर प्रेजेंट हो उसके सामने ही सिग्नेचर करना है, है ना। जिन लोगों के पास अभी एडमिट कार्ड डाउनलोड हो गया तो उन्हीं के सामने आपको सिग्नेचर करना है, जो भी इन्विजिलेटर रहेगा, है ना। फिर उसके साइन होंगे। और देख लीजिए यहाँ पर तो आपका एड्रेस हो गया। हाँ, वेन्यू फॉर स्किल टेस्ट, तो atomic energy junior college Anushakti Nagar Trombay Mumbai रहेगा। तो मुंबई में आप लोगों का स्किल टेस्ट होगा, है ना, जिसका देख लीजिए बारह, बारह तारीख को है, बारह जनवरी दो हज़ार चौबीस, है ना। तो ट्वेल्व जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर दस बजे से है। तो आपको पहले ही रिपोर्टिंग टाइम जो दिया है सेवन थर्टी, तो सेवन थर्टी मतलब सात, साढ़े सात बजे आपको रिपोर्ट करना है जाके वहाँ पर, ठीक है। वहाँ पर आपको सबसे पहले जाना पड़ेगा, उसके बाद फिर वहाँ पर क्या होता है ना, पहले Document verification होता है, उसके बाद आपको Document verification कंप्लीट करने के बाद स्किल टेस्ट के लिए भेजा जाता है। तो आप जल्दी लेट मत होइएगा, ये टाइम पे चले जाइएगा, ज़्यादा भीड़ वगैरह हो जाती है तो आपको वैसे ही लेट हो जाओगे, है ना। मुंबई का तो आपको पता है कि जल्द जितना जल्दी निकलोगे उतना फ़ायदा आपका, ठीक है। और देख लीजिए कैंडिडेट्स कॉफ़ी है, इसको आपको दे दिया जाएगा बाद में स्किल टेस्ट के बाद, ठीक है। तो ये उतना काम नहीं आता है पर रख लीजिएगा, ठीक है। और मैं अभी इंस्ट्रक्शन पढ़ के बता देता हूँ क्या क्या है।
ठीक है, अभी देख लीजिए विज्ञापन नंबर आप जानते ही हो जीरो तीन दो हज़ार तेईस है ना, BARC के संबंध में अभ्यर्थियों को कौशल परीक्षा हेतु निर्देश, स्किल टेस्ट के लिए जो भी इंस्ट्रक्शन दिए हैं ना, ठीक है, ये जीरो, जीरो थ्री है ना टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का जो रिक्रू एडवर्टाइजमेंट नंबर था उसके अगेंस्ट है, तो वो देख लीजिए। आपका प्रवेश पत्र में उल्लेखित तिथि तथा स्थान कौशल परीक्षा के लिए अस्थायी, तो ये देख लीजिए जो भी आपको है ना इसमें आप एक प्रोविजनल ही आप सिलेक्टेड हो, है ना, कोई परमानेंट आपका ये शॉर्ट लिस्ट नहीं होगा कि आप ये स्किल टेस्ट के लिए नाम हो गया, यानी आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं है, ये टेम्प्रेरी है, ठीक है। इसके बाद देख लीजिए है ना, अपने प्रवेश पत्र में और सीबीटी प्रवेश पत्र की पावती परीक्षा के बिना आप, आपको कौशल परीक्षा में उपस्थित होने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो ये क्या बोल रहा है, है ना, देखो मैंने अभी ये बात की, without your admit card and acknowledgement slip of CBT admit card, है ना, जो भी आपका देखो एक तो ये एडमिट कार्ड ले जाना कंपलसरी है, ठीक है, इसको ले जाइएगा, और हो सके तो इस फ़ोटो जो ले जाओगे इसमें चिपका के उस पर अटेस्टेड कर लीजिएगा खुद से, या उससे भी कर सकते हो, आपने देखा होगा पिछली बार जो भी किया होगा सीबीटी के लिए एडमिट कार्ड में, तो वो करके ले जाइएगा, ठीक है। सीबीटी का जो एडमिट कार्ड है और ये बोला है कि ये स्किल टेस्ट का एडमिट कार्ड है, तो उसके बिना आपको आ, मतलब परमिशन नहीं दी जाएगी। तो मैं बता दूं इसमें से ये आपका स्किल टेस्ट का एडमिट कार्ड होना बहुत ज़रूरी है, तो उसको लेके जाइएगा, है ना। सीबीटी का नहीं भी होगा तो एक घड़ी चलेगा, लेकिन उसका आप लेके जाइए। और appear the skill test, candidate must report at the skill test venue on schedule reporting date and tension in the admit card. तो जो भी रिपोर्टिंग टाइम और डेट मेंशन किया उसी पे जाना है ना, और वो उसमें कोई चेंज वगैरह नहीं किया जाएगा, ठीक है। और अभ्यर्थी से अनुरोध है कि वे कौशल परीक्षा के स्किल टेस्ट के निर्धारित समय पूर्व है ना रिपोर्ट करें, और अभ्यर्थी के प्रत्यय पत्रों तथा यथा फोटो बायोमेट्रिक सत्यापन, फिंगर का सत्यापन, अनुदेशों की घोषणा। तो देखिए आपका फिंगर वगैरह जो भी आपने दिया था सीबीटी के टाइम पे, तो वो सब चीज़ लगेगी। और कौशल परीक्षा के लिए उपस्थित होते समय आपको निम्नलिखित दस्तावेज लाने होंगे, जैसे कि हमने पिछले वीडियो में बताया था, सेम वही चीज़ बताया गया है इसमें भी, ठीक है। तो देख लीजिए जो भी एक्नॉलेजमेंट स्लिप दिया था सीबीटी के दौरान वो लेके जाना है। जिन लोगों के पास नहीं है तो वो टेंशन मत लीजिए, है ना, नहीं भी होगा तो चलेगा, मतलब मिस कर दिए तो कोई दिक्कत नहीं है, बाकी आपका जो स्किल टेस्ट का एडमिट कार्ड है उसी से आपका काम चल जाएगा, ठीक है। और फिर ऑनलाइन आवेदन जो मैंने बताया हूँ पिछले वीडियो में, आप उसका लिंक अभी दे दूंगा नीचे, तो वो देख लीजिए, सेम ही है। हाँ, उसका प्रिंट आउट का आपको एप्लीकेशन का प्रिंट आउट ले जाना है ना, और इसका एक, एक से दो सेट बना के ले जाइएगा अपने सारे डॉक्यूमेंट जो भी आपने प्रिंट एप्लीकेशन में लगाए हैं, और प्रिंट आउट का, और सेल्फ अटेस्टेशन कर लीजिएगा या फिर अटेस्टेशन करवा के ले जाइएगा। इस इसमें आगे डिटेल्स दी होगी। अब ये देखिए, original certificate, attested copies of certificate in support of academic qualification. तो देख लीजिए इसमें दिया है कि ओरिजिनल कॉपी तो ले जाना ले जाना है आपको, है ना, जितने भी Documents आपने लगाए एप्लीकेशन में उसके साथ साथ ये बहुत से लोगों को डाउट हो रहा था, original certificate and attested copies of certificate in support of academic qualification. तो ओरिजिनल सर्टिफिकेट ले जाना है, प्लस आपको उन सर्टिफिकेट्स का जीरोक्स निकला के अटेस्टेड करवा के ले जाना है। तो अटेस्टेड आप या तो कॉलेज वगैरह के प्रिंसिपल वगैरह से भी ले जाइए, है ना, आपके जो भी कॉलेज प्रिंसिपल गवर्नमेंट जो भी रहता है ऑफिसर, उसके अकॉर्डिंग आप अटेस्टेड करवा के ले जाओगे तो आपके लिए अच्छा रहने वाला है, ठीक है, जो भी आपके Documents वगैरह है तो अटेस्टेड उसी से कहलाएगा, ठीक है। और जन्मतिथि प्रमाण पत्र के लिए आपका जो भी है टेंथ टेंथ का मार्कशीट रहता है, जिसके पास डेट ऑफ बर्थ के लिए प्रूफ रहता है, है ना, आ, मतलब डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए बर्थ सर्टिफिकेट वगैरह रहता है तो वो लोग ले जाएंगे, बाकी टेंथ की मार्कशीट से भी काम चल जाता है। और जिन लोगों के पास पहले का कोई एक्सपीरियंस है पूर्व में, है ना, proof of experience if any, तो वो भी लेके जाइएगा आप अपने पास जो भी है, ठीक है। और जाति प्रमाण पत्र वगैरह ये सबसे मेन रहता है Document Verification में, तो इस पर ध्यान देना चाहिए आप लोगों के लिए। OBC अभ्यर्थियों के मामले में नॉन क्रीमी लेयर का प्रमाण पत्र होना चाहिए और महाराष्ट्र के यदि कैंडिडेट है तो उस मामले में जाति की वैधता प्रमाण पत्र। यदि देखिए महाराष्ट्र में क्या होता है ना कि उसमें आपको वैलिडिटी वाला कुछ सिस्टम करके है उसमें, है ना, तो वैलिडिटी के लिए आपको हमेशा बनवाते रहना पड़ता है, तो उसके लिए वो महाराष्ट्र कैंडिडेट के लिए स्पेशल बोला गया है। और बाकी के कुछ कुछ स्टेट ऐसे रहते हैं जिनमें एक बार यदि कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लिया तो वो चलते रहता है, है ना, हमेशा के लिए। तो ऐसा भी है, तो ये आपको ध्यान देना है। और कास्ट सर्टिफिकेट के लिए मैं एक और बता दूं, आपने जो एप्लीकेशन में लगाया हुआ है कास्ट सर्टिफिकेट तो उसको तो ले जाना ही ले जाना है। यदि उसकी वैलिडिटी भी समाप्त हो गई है तो जो BARC का फॉर्मेट दिया गया है उसी के अकॉर्डिंग उसका रेफरेंस रेफरेंस करके आप ले जाइएगा। जैसे मैं इसमें अभी मेरा एक शो कर दूंगा, यहाँ पर आपको दिख जाएगा साइड में, है ना, मेरा उस टाइम पे BARC का फॉर्मेट मैंने कैसे फिल करके ले गया था, तो आपको भी इसी तरीके से अपने जो भी ऑफिस कार्यालय रहेंगे, है ना, एसडीएम ऑफिस वगैरह जहाँ से आपका जाति प्रमाण पत्र इशू होता है, कास्ट सर्टिफिकेट इशू होता है, तो आप भी इसके अकॉर्डिंग बनवा के ले जा सकते हो, है ना। मैं भी यहाँ पर आपको एक फ़ोटो देखने को मिल जाएगा, ठीक है, तो मैंने कैसे फिल किया था उसका। और फिर EWS सर्टिफिकेट ले जाना जो यदि आप एप्लीकेबल हो तो, यदि कोई विकलांग है तो उसका डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट होना चाहिए। और बाकी के जो भी डाउट्स है उसका कमेंट कर दीजिएगा, मैं बताऊंगा। और देखिए मैंने क्या बोला था, है ना, एप्लीकेशन में जो सर्टिफिकेट लगाया उसको लेके जाइए, साथ में जो नया भी आपने बनवा लिया उसको भी लेके जाइए। और जो BARC का फॉर्मेट यदि आपसे फील हो रहा है तो उसको भी लेके जाइए, यदि नहीं भी होता है तो बाद में आपसे वो एक अंडरटेकिंग ले लेते हैं। ज्वाइनिंग के टाइम पे यदि आपका जो सिलेक्शन होता है तो उस टाइम पे आपको उस फॉर्मेट को फिल करवा के लेके आना पड़ता है, ठीक है। ये हो गई बात। और फिर ये हो गया, देख लिया, है ना। Objection certificate from your present employer, यदि आप मतलब कहीं पे गवर्नमेंट जॉब में हो या फिर पीएसयू सेक्टर में काम कर रहे हो, है ना, सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट में हो या पीएसयू सेक्टर में हो, तो वहाँ से आपको आपका एनओसी लेके आना, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, ठीक है, तो वो लेके आना चाहिए। जिन लोगों ने मेंशन किया है कि सर मैं आ, मतलब एप्लीकेशन में मेंशन किया होगा कि I am working in here, तो एनओसी लेके आना चाहिए आपको गवर्नमेंट, ये खासकर गवर्नमेंट जॉब वालों के लिए रहता है, है ना, सेंट्रल और स्टेट या पब्लिक सेक्टर यूनिट, है ना, पीएसयू वगैरह रहती है उनके लिए। और फोटो आईडी जैसे कि Aadhaar card, PAN card, driving licence, इन तीनों में से कोई सा भी एक आपका चलेगा, है ना। तो आधार कार्ड सबके पास रहता है तो आधार कार्ड ले जाइएगा, ठीक रहेगा। और देखिए इसकी क्या लिखा है इसमें, candidate will be permitted to appear for the skill test only after their credential and eligibility are verified. तो देख लीजिए जो भी आपके Document Verification होने के बाद ही आप एलिजिबल हो गए स्किल टेस्ट देने के लिए ना। सब कुछ में यदि सही रहेगा तो आपको स्किल टेस्ट देने के लिए आ, मतलब स्किल टेस्ट देने के लिए भेजा जाएगा, ठीक है। और इसमें किसी भी प्रकार की छेड़छाड़ नहीं होना चाहिए। इस केंद्र में उपलब्ध अभ्यर्थी के विवरण से मेल नहीं खाते तो अभ्यर्थी को कौशल परीक्षा में उपस्थित होने की अनुमति नहीं है। तो देखिए साफ साफ मना बोल दिया उन्होंने कि मेल नहीं, मैच नहीं होगा तो बाहर कर दिया जाएगा, लेकिन आप फिर भी जाइएगा। जिन लोगों की कुछ भी प्रॉब्लम रहती है आप वहाँ पर अपना डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको जाके पूरी चीज़ें सही सही बताना, सर मेरी ये प्रॉब्लम है, है ना, किसी का नाम गलत है सर इस वजह से हो गया, तो आपको अपनी बातें रखनी है, है ना। उसके बाद ही आपको वो बताएंगे जो भी है, चेंज हो सकता है तो चेंज करेंगे, वरना आपको फिर बता दिया जाएगा कि आपको क्या करना है, ठीक है। पर आप टेंशन मत लीजिए, Document Verification में हेल्प की जाती है आपकी, ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली आपको बाहर करा जाएगा, है ना। आपका कुछ भी मिस्टेक रहेगा तो वो आपको ऐसा सिलेक्ट लेने के लिए ही बैठे हुए, बाहर करने के लिए नहीं है। तो जो भी प्रॉब्लम होगा वो थोड़ा सा हेल्प करेंगे आपका, ठीक है। तो आप टेंशन ले मत लीजिए। और the biometric shall be captured at the at the test venue for verification, है ना। और दो देखिए बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन या था आपका फिंगर जो भी आपने लगाया होगा वो मैच किया जाएगा, ठीक है। और <clears throat> बायोमेट्रिक मैच नहीं करेगा तो आपका कैंडिडेचर कैंसिल कर दी जाएगी अभ्यर्थना, है ना। तो आपको पासपोर्ट आकार की दो प्रतियां साथ लेनी है, हाँ वही जो, हाँ देखिए ये उन्होंने बोला है सिक्स नंबर का पॉइंट कि जो भी आपने एप्लीकेशन में जो फ़ोटो लगाई थी उसको लेके जाना है, ठीक है। वो दो फोटो आपको लेके जाना चाहिए जो आपने एडमिट कार्ड में, मतलब आपने जो एप्लीकेशन में लगाई थी, ठीक है। और नहीं भी होती है तो आपकी कोई सी भी लास्ट लेटेस्ट फ़ोटो लेके जाना है, ठीक है। बाकी ये जिसके पास अवेलेबल है तो वो तो लेके जाइए, जिसके पास नहीं है तो वो टेंशन, आप कोई लोग बोलेंगे सर मेरे पास तो सर घूम गई वो फ़ोटो, तो मैं बता दूँ आपको लेटेस्ट फ़ोटो अपनी ले जाना पड़ेगा, ठीक है। इसके लिए उस टाइम की तो ज़रूरी है ले जाना। Candidate shall be sign in the space, हाँ देखिए जो भी स्पेस अभी दिया है ऊपर की उस इन्विजिलेटर के सामने ही आपको साइन करनी है, है ना। और अभ्यर्थी के लिए सामान, हाँ ये सही बात बोलते हैं वो कि आपको जो भी Skill Test होगा उसके लिए आपको सामान को आपको खुद रखना पड़ेगा, उसके लिए वो जिम्मेदार नहीं रहेंगे, है ना। तो इसलिए अपने मूल्यवान वस्तु साथ में ना ले जाए, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ें जो भी अपना कोई भी है फ्रेंड्स वगैरह को देके जाइएगा यदि आपके साथ कोई जाता है तो, वरना वहाँ पर कुछ सुविधा नहीं रहती है रखने की, है ना। और कौशल परीक्षा स्थान पर स्थल पर किसी भी प्रकार का अनाचार, अनुचित साधनों का कदाचार, अनुशासनहीनता पाए जाने पर अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। मतलब वहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का कुछ मेल प्रैक्टिस नहीं करना है और मिसबिहेवियर नहीं करना है ना। जो भी आप अपने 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 हिसाब से करिएगा, किसी से बातचीत मत करिएगा वहाँ पर, है ना। उसमें साफ साफ लिखा गया परामर्श या बातचीत करने पर किसी भी तरह से, है ना, परामर्श भी नहीं करना किसी से आपसे, मतलब रिक्वेस्ट भी नहीं करना कि सर ऐसा ऐसा, तो फिर आपको हटा दिया जाएगा वहाँ से। और कौशल परीक्षा का परिणाम हमारी वेबसाइट पर प्रकाशित किया जाएगा, ठीक है। ये वेबसाइट है, बाद में आपको देखने को मिल जाएगा इस पर, इसका भी अपडेट आपको मिल जाएगा। और फिर बाहरी अभ्यर्थियों को मुंबई में आयोजित कौशल परीक्षा में भाग लेने की अपनी यात्रा रहने की व्यवस्था स्वयं करनी पड़ेगी। तो ये देख लीजिए, आपको जो भी बाहर से आएंगे तो उनको अपने रहने खाने पीने की व्यवस्था खुद करनी पड़ेगी, ठीक है। और कौशल परीक्षा में Skill Test में अनुचित जाती, हाँ देखिए जो भी एस टी एस सी वाले हैं, जो जिसकी गवर्नमेंट जॉब नहीं है, उनको टी ए के लिए वो एलिजिबल है ना, जिनसे रेलवे की रियायत नहीं मिल रही है, वो लोग स्लीपर क्लास या द्वितीय श्रेणी में, है ना, आपको इसका टी ए मिल जाएगा S C S T candidate के लिए, है ना। तीस किलोमीटर आने जाने का किराया अभ्यर्थी द्वारा वहन किया जाएगा, ठीक है। ये आप पढ़ लीजिएगा, बाकी इंपॉर्टेंट डिटेल्स नहीं है, ठीक है। अच्छे से पढ़ लीजिएगा, कुछ भी डाउट होता है तो मुझे बताइएगा, मैं आपकी हेल्प ज़रूर करूँगा, ठीक है। नोट फॉर द कैंडिडेट, यदि दस्तावेज सत्यापन के दौरान यह पाया जाता है कि अभ्यर्थी विज्ञापन के अनुसार आवेदन किए गए पद के लिए पात्र नहीं है तो उन्हें कौशल परीक्षा के लिए अनुमति नहीं दी जाएगी, ठीक है। अब देख लीजिए उन्होंने बोल दिया कि हमारे को जो क्वालिफिकेशन चाहिए था उसके लिए यदि विद्यार्थी के पास वो नहीं है तो उसको साफ साफ मतलब एलिजिबल नहीं किया जाएगा Skill Test देने के लिए। कौशल परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों को प्रवेश विशुद्ध रूप से अंतर्नि अंतिम है तथा निर्धारित पात्रता शर्तों को पूरा करने के लिए अधीन है। The admission of the candidate for the skill test purely provisional. देख लीजिए, ये कोई परमानेंट वो नहीं है कि आपका अभी फाइनली सिलेक्शन हो गया है, है ना, ये बस आपका एक प्रोविजनल ही है। तो देख लीजिएगा, इसमें आपको कोई ये नहीं करना है कि वो परमानेंट है, आपको अभी भी आपका बहुत से स्टेज बाकी रहेंगे, है ना। तो आप देख लीजिएगा बाकी की जो भी आपको लगता है, फिर नीचे डिटेल्स दी है कैसे क्या आपको जाना है, है ना, कौन सा स्टेशन कहाँ है। मुंबई शहर में आप देखिए bus, local train, auto rickshaw, taxi से यात्रा कर सकते हैं जो आसानी से उपलब्ध है। परीक्षा स्थल के निकटतम स्थानीय रेलवे स्टेशन हार्बर लाइन पर है जो मानखुर्द है, जो लगभग दो किलोमीटर दूर है। तो आपको देखिए मुंबई लोकल ट्रेन से भी आपको मतलब ये मानखुर्द रेलवे स्टेशन मिल जाएगा हार्बर लाइन में, तो आप उससे भी लोकल ट्रेन यूज़ करके भी आप यहाँ तक पहुँच सकते हो, ठीक है। और फिर बस से, बस के लिए उन्होंने नंबर भी दे रखा है, है ना, वेस्टबर्ग वेस्ट बस का मार्ग जो भी है अणुशक्ति नगर से होकर ये ये नंबर की बस चलेगी, ये नंबर की बस चलेगी। तो आपको ये बहुत सारी चीज़ें गूगल मैप्स के थ्रू भी मिल जाएगी। आप गूगल मैप्स सर्च करोगे ना तो आपको पता रहेगा, उसके नीचे दिख जाएगा कि कौन कहाँ से कौन सी बस कितने बजे निकलती है, तो आपको उससे बहुत हेल्प मिलेगी। गूगल मैप्स से भी आप खोल सकते हो, वहाँ से आपका डिस्टेंस देख सकते हो, ठीक है। जिन लोगों को आता है तो देख लीजिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो गया और जो भी आपके डाउट वगैरह लगते हैं तो कमेंट जरूर करिएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर करिए और ऐसे ही हमारे चैनल पर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे और भी अपडेट BARC से जुड़े और भी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद।